आगरा में ग्लैम फैसन ब्यूटी एकेडमी और रावी इवेंट्स की ओर से आयोजित किये जा रहे ग्लैम फैसन फीर 2022 में ब्रज की मदूबनी शेली और खादी एक नए अफ्तार में दर्शकों को दिखेगी प्यूजन रिफ्लैक्षन और मदूबनी मुरली थीम के शमावेस के साथ 18 जुलाई को होटल कलार्क सिवराज में होने जा रहे मेगा फैसन सो की ग्लैम फैसन डीम बीक के दोरान इसकी तैयारियां जोरो पर सुरू हो चुकी है कारगिल तरहा इस्थित ग्लैम ब्यूटी एकेडमी पर शुक्रवार को विध्यारतियों की एक कारिशाला का आयूजन किया गया आरिशाला का विधीवत सुबारम संस्थान के निदेशक शिवानी मिस्रा, आसीज मिस्रा, रावी इवेंट्स के प्रवंदक निदेशक मनी सागरवाल, रोहित बरेजा और फैसन कॉरियोग्राफर कपिल आहूजा ने मासरस्वती के समक्षदी प्रजजलन किया निदेशक शिवानी मिस्रा, आबम आसीज मिस्रा ने संयुक तरूप से बताया कि फैसन सो में 11 राउंड में करीब 145 डिजाइनर परिधानों को 80 फुट लंबी रैम पर 69 विदेसी मॉडल्स कैट बॉक कर प्रस्तुत करेंगी नारी सक्ती को समर्पित फैसन इंडस्ट्रीड में करियर बनाने वाले विध्यारतियों को अपने डिजाइनर परिधानों को दिखाने के लिए मंच मिलेगा पर अपने तरीके तरीके की थीम्स है जो बैसे के लिए में इस तरीके काम कर रही हूं वह है मुरली और बैसे की लिए उसका पीछे का मोटे भिये है हमें पुरा राधा-कृष्न का जो भी हमने अठेलिया देखी है या फिर जो भी हमने प्रहले के टाइम पर हो लोग करा क तेसा चीजे कर अगरते हैं अबने काम किया हैं उससे हमने हाथ से सारी पेंटिंग करी हैं आजी किशी की है किसी की भी हेल्प नहीं लिए वह सारा काम करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है वह इतने कम समय में एक महीने के अंदर में हमें सारी ड्रेस तयार करनी और सारी चीज़ा तयार करनी बहुत ज़्यादा टफ होता है वट हाँ हमने खोशिश किये अपनी साइट से कि हम सारी चीज़ा बहुत अच्छे से करें और हम इस बार ब्रज का दिखाएंगे कि किस तरीके से और कितना खुबसूरत हो सकता है ब्र